नमस्कार, मैं संदीप लोयल आप सभी का Loyal Classes पे स्वागत करता हूं और हम अपने 4000 क्वेश्चनों की सीरीज को कंप्लीट कर रहे हैं डेली। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन आसान से क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। प्रसिद्ध वास्तुकार ले कार्बूसियर द्वारा चंडीगढ़ में बनाई गई एक संरचना है, close hand स्मारक, ओपन हैंड स्मारक, राइट हैंड स्मारक या फिर लेफ्ट हैंड स्मारक। ये अनेक बार पेपर में पूछा गया क्वेश्चन है और आप सब जानते हैं ली कार्बूजियर एक फ्रांसीसी जो वास्तुकार हुआ, ये आर्किटेक्ट हुआ फ्रांसीसी, और इसने जो है जवाहरलाल नेहरू के सपनों का शहर चंडीगढ़ की पूरी संरचना तैयार करी थी। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट वाला ओपन हैंड स्मारक, जिसे hssc ने अनेक बार पूछा है, ओपन हैंड स्मारक ये कहाँ पे है दोस्तों? चंडीगढ़ में है। और किसने इसकी संरचना को तैयार किया था? ले कार्बूसियर ने इसकी संरचना को तैयार किया था। कब की बात है दोस्तों? ये 27 फरवरी उन्नीस सौ चौवन को इसे बनाया गया था। 27 फरवरी उन्नीस सौ चौवन को ओपन हैंड स्मारक, ध्यान रखेंगे हम लोग। अब हम आगे बढ़ते हैं, अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आसान सा क्वेश्चन था, अनेक बार पेपर में पूछा भी जा चुका है। डैश एक पारंपरिक पंजाबी मौखिक कथा वाचन है जो दक्षिण एशिया में अरब प्रायद्वीप के प्रवासियों के साथ भारत आई है। रासलीला बिल्कुल नहीं, कटक, गोगा और किस्सा। पंजाबी मौखिक कथा वाचन तो क्या है दोस्तों? किस्सा है। तो ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हरियाणा की यह नृत्य शैली गायकों द्वारा पूछे गए प्रश्नोत्तरी के रूप में की जाती है। गायकों के द्वारा प्रश्नोत्तरी के रूप में। दोस्तों मैं हमेशा कहता हूं जो हरियाणा के जो नृत्य हैं वो तीन तरीके से आप लोगों से वो पेपर में पूछता है। एक वो आपसे पूछेगा जो सबसे प्राचीनतम है, जैसे कि हमारा धमाल सबसे प्राचीनतम, इसमें वो क्वेश्चन डालता है कि महाभारत काल से चला रहा नृत्य कौन सा दोस्तों? धमाल। तो हम लोग उस केस में आंसर करेंगे ऑप्शन बी को। दूसरा वो हमसे पूछेगा जैसे इसने प्रश्नोत्तरी के रूप में पूछा है, कौन सा दोस्तों? लूर नृत्य प्रश्नोत्तरी के रूप में, है ना, रबी की फसल पकने पर तैयार, तो लूर बिल्कुल ध्यान रखना है। तीसरा जो यहाँ पे हमारा एक ऑप्शन है नीचे झूमर। झूमर नृत्य आभूषण के रूप में है, पहला आभूषण के नाम पर इसका नाम। और एक खास बात, इसे हरियाणा का गिद्दा कहा जाता है। हरियाणा का क्या कहा जाता है दोस्तों? गिद्दा। ये तीन बातें वो आपसे पूछेगा, दोहराता हूं। सबसे पहले प्राचीनतम सबसे नृत्य या महाभारत काल से चला रहा नृत्य कौन सा है? धमाल। दूसरा प्रश्नोत्तरी के रूप में कौन सा नृत्य है? तो आंसर करेंगे लूर। और तीसरा पूछेगा आभूषण के नाम से या फिर हरियाणा का गिद्दा किसे कहा जाता है, तो फिर आप सब आंसर करेंगे झूमर को। किसे आंसर करेंगे दोस्तों? झूमर को। तो लिहाजा इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या हो जाएगा, जो ऑप्शन इसमें सी दिया हुआ था वो हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हरियाणा में पीलिया के अवसर पर गाया जाएगा, बच्चे के जन्म के छठे दिन पर हरियाणा में क्या दोस्तों? पीलिया, तो बच्चे के जन्म से, तो ऑप्शन ए हमारे इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। हरियाणा के पर्व, नृत्य, त्योहार एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा hssc के एग्जाम में। इस टॉपिक को आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ के करना है और हरियाणा से हैं तो सब लोग आप जानते भी होंगे इन चीज़ों के बारे में।
नेक्स्ट है, अंबाला एवं कैथल जिले की मिट्टी का रंग कैसा है? अंबाला एवं कैथल जिले की मिट्टी का रंग कैसा है ये बताइएगा। तो सबसे पहला ऑप्शन है लाल, दूसरा है पीला धूसर, तीसरा है काली और चौथा है पीले भूरे रंग की। अंबाला और कैथल जिले की मिट्टी का रंग कैसा दोस्तों? पीले भूरे रंग की मिट्टी है। ऑप्शन डी जो हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। एक लास्ट टाइम मैंने आप लोगों को बताया था 2003 में 2003 में हरियाणा में मिट्टी कटाव की जांच के लिए या एक जो है वन संरक्षण योजना की शुरुआत की गई थी। वन संरक्षण योजना आई थी 2003 में। दोनों बातें ध्यान रखना, डिट्टो क्वेश्चन लिख रहा हूं hssc का। मिट्टी कटाव की, मिट्टी कटाव 2003 वन संरक्षण योजना, ये योजना कंडी विकास परियोजना थी दोस्तों। क्या नाम था इसका? कंडी विकास परियोजना। कब आई थी दोस्तों ये योजना? जैसा यहाँ पे बताया गया था क्वेश्चन में, वर्ष 2003 में वर्ल्ड बैंक से सहायता मिली थी। पैसा कहाँ से मिला था इस योजना को? वर्ल्ड बैंक से इस योजना को पैसा दिया गया था। ये भी ध्यान रखेंगे आप लोग। अलग-अलग तरह की मिट्टियां हैं और इन सब पे क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले एक और इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आप लोगों को यहाँ पे बता दूँ कि जो, अ, लवणता जांच के अंदर जो है हरियाणा में कहाँ पे है दोस्तों? करनाल में है। कहाँ पे है? करनाल में। केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान, लवणता अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है ये? करनाल में। इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को इसकी स्थापना की गई थी, 1 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को। अंबाला और कैथल जिले की मिट्टी का रंग कैसा है दोस्तों? पीले भूरे रंग की है। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन, हरियाणा का सबसे गर्म नगर कौन सा है? अनेक बार अनेक तरह के अलग-अलग क्वेश्चन पूछते हैं। हरियाणा का सबसे गर्म नगर, जब हम लोग हरियाणा की जलवायु को पढ़ते हैं तो हम इन चीज़ों को पढ़ते हैं कि सबसे पहले ध्यान रखेंगे कि हरियाणा का सबसे, आ, गर्म नगर है कौन सा, गर्म महीना कौन सा है। महीने में पूछेगा तो क्या आंसर करते हो? मई महीना हरियाणा का सबसे गर्म महीना है। अच्छा, अब जब ठंडा महीना पूछेगा तो कौन सा आंसर करते हैं हम लोग? जनवरी महीना हरियाणा का सबसे ठंडा है। या फिर वो जब दो महीने एक साथ देगा तो आंसर करोगे मई और जून। मई और जून महीने जो है हरियाणा के सबसे गर्म महीने में गिने जाते हैं। सबसे गर्म जिला कौन सा गिना जाता है दोस्तों? हिसार जिला सबसे गर्म गिना जाता है कि सबसे गर्म है। अच्छा, दूसरा एक और चीज़ हम आप यहाँ से ध्यान रखेंगे, वर्षा, ग्रीष्म और शीत, ये तीनों हिसार सबसे ठंडे में भी गिना जाता है, सबसे ठंडा भी सबसे गर्म भी। औसतन गर्मियों में जो तापमान रहता है वो 35 डिग्री सेल्सियस रहता है और अधिकतम वो चला जाता है 45 प्लस, छियालीस सैंतालीस डिग्री आसपास चला जाता है। और जब जनवरी में यानी जब सबसे अधिक ठंड होती है तो जो न्यूनतम टेम्परेचर औसतन जो रहता है वो 12 डिग्री सेल्सियस रहता है और मिनिमम वो 3 से 4 डिग्री सेल्सियस तक भी टेम्परेचर जो है हरियाणा में चला जाता है। हिसार सबसे गर्म में और सबसे ठंडे में आता है। लेकिन यहाँ ये ऑप्शन hssc का है, इसलिए आप लोग इसको थोड़ा सा माइंड में सेट रखिएगा। डिट्टो क्वेश्चन मैं लेके आया हूँ hssc का, कोई अपने तरफ से मैंने नहीं बताया। और इसमें नारनौल को सही आंसर बताया गया है। क्या बताया गया है दोस्तों यहाँ पे? नारनौल को सही आंसर बताया गया है। ध्यान रखिएगा, अनेक बार अनेक तरह के क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। चलिए अब मैंने यहाँ पे एक क्वेश्चन और लिया। <clears throat> सॉरी, हरियाणा के किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है? सबसे कम वर्षा होती है। मेरे दोस्तों एक बात ध्यान रखिएगा, मैं दो तीन चीज़ें आप लोगों को बताऊं कि सबसे पहले तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि हरियाणा में औसत वार्षिक वर्षा कितनी होती है। अगर आप सेंटीमीटर में पढ़ते हैं तो 40 से 60 सेंटीमीटर आप लोगों ने पढ़ा होगा, 40 से 60 सेंटीमीटर औसत वर्षा। hssc का एक आंकड़ा है, ध्यान रखो, 536.5 एमएम हरियाणा में औसत वर्षा होती है। हरियाणा राज्य को उन राज्यों में गिना जाता है जिनमें कम वर्षा होती है। नब्बे पिचानवे प्रतिशत बच्चे ऐसा सोचेंगे कि बारिश तो बहुत होती है, है ना। जब आपसे पूछा जाएगा कि हरियाणा में वर्षा होती है कम, मध्य, उच्च या इनमें से कोई नहीं, तो सब आंसर करेंगे कि मध्य तो बिल्कुल ये ज़्यादा उच्च नहीं कहेंगे तो मध्य कहेंगे, कम भी नहीं कहेंगे। लेकिन ध्यान रखना hssc का सही आंसर है कम। हरियाणा उन राज्यों में आता है जिनमें क्या होती है, कम बारिश होती है। औसतन बारिश 40 से 60 सेंटीमीटर रहती है और ये hssc का आंकड़ा है, आप लोग इसको बिल्कुल गांठ बांध लें, ध्यान रखिएगा। 536.5 एमएम हरियाणा में औसतन बारिश होती है। सर्वाधिक औसत वर्षा हरियाणा में कहाँ पे होती है? सर्वाधिक औसत वर्षा तो सब जानते होंगे अंबाला जिला। कौन सा दोस्तों? सर्वाधिक औसत वर्षा हरियाणा के अंबाला जिले में होती है। और जब न्यूनतम पूछेगा तो हरियाणा का सबसे पश्चिमी जिला आएगा, कौन सा दोस्तों? सिरसा जिला। कौन सा जिला आएगा? सिरसा जिला आएगा, जिसमें औसतन सबसे कम बारिश होती है। न्यूनतम में आप लोग इस जिले को ध्यान रखेंगे। दो तीन बातें जो यहाँ ध्यान रखनी है। अच्छा, जब वर्षा होती है हरियाणा में तो दो तरीके से हम लोग गिनते हैं, है ना। एक तो बंगाल की खाड़ी से जो मानसून आता है, बंगाल की खाड़ी से दक्षिण पश्चिम मानसून हम बोलते हैं, बंगाल की खाड़ी से आता है। यहाँ से हम लोगों को जुलाई, अगस्त, सितंबर महीने में 80% बारिश मिल जाती है। जो शेष 20% बारिश है वो हमें जनवरी महीने में मिलती है और वो मिलती है पश्चिमी विक्षोभ के कारण। किसके कारण दोस्तों? अभी जो अखबार आप लोग अगर पढ़ रहे थे, जनवरी महीने में जो बारिश हुई वो पश्चिमी विक्षोभ के कारण हुई। वो 20% बारिश हरियाणा में पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है। और सामान्य भाषा में इसे क्या कहते हैं सर? आंसर करेंगे मावठ। बहुत खास है दोस्तों, पश्चिमी विक्षोभ की बारिश को हरियाणा में क्या कहा जाता है? मावठ कहते हैं। कितने प्रतिशत बारिश हरियाणा को मावठ से प्राप्त होती है? तो आंसर करेंगे सारे दोस्त 20%, ठीक है ना। और 80% मिलती है बंगाल की खाड़ी से, जिसको दक्षिण पश्चिम हम लोग बोलते हैं, जो कि जुलाई, अगस्त, सितंबर महीने में हमें होती है। औसत बारिश 40 से 60 सेंटीमीटर। hssc का आंकड़ा 536.5 एमएम। सर्वाधिक औसत बारिश कहाँ पे? अंबाला में। और न्यूनतम कहाँ पे? सिरसा में। और छछरौली में सर्वाधिक बारिश के कारण इसको क्या कहते हैं हरियाणा का? चेरापूंजी, है ना। अब आप लोगों को आंसर मिल ही गया अपना। लेकिन एक चीज देखिएगा, यहाँ पे क्या दिया है सबसे कम, और मैंने क्या कहा सिरसा, लेकिन सिरसा ऑप्शन में नहीं है क्योंकि hssc का क्वेश्चन है भाई। hssc का। अब अंबाला तो बिल्कुल नहीं है, गलत हो गया। अंबाला के साथ करनाल, इन दोनों में तो बारिश होती है, पंचकुला में भी, तो बचा कौन सा? हिसार। क्या आंसर करोगे? हिसार आंसर करोगे इस केस में। चलो अब आगे बढ़ो, नेक्स्ट क्वेश्चन। फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। एक छोटी सी रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए, Loyal Classes के नाम से ऐप है, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है, नहीं तो आप लोग Play Store से वीडियो को, सॉरी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल करिएगा और आप वहां पे जाके Mock test free of cost दे सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट ये टेस्ट वहाँ पे अवेलेबल है जो आप लोग अभी कर रहे हैं, और जितनी चीज़ें मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ वो और उससे ज़्यादा भी जो लिख रहा हूँ ये सब वहाँ पे जब आप लोग टेस्ट को सबमिट करेंगे इसको, तो व्यू सॉल्यूशन पे अगर आप लोग जाते हैं व्यू सॉल्यूशन पे, तो आप लोगों को डिटेल सॉल्यूशन मिलेगा। यही तो है, पढ़ने के बाद क्या ज़रूरी, टेस्ट ज़रूरी। पढ़ने के बाद टेस्ट ज़रूरी। टेस्ट दो, पढ़ो, पहले पूरी वीडियो देखो, पढ़ो, और फिर उसके बाद टेस्ट दो उसको। और जब आप टेस्ट देते हो तो आप लोगों को देख पता चलेगा कितना आप लोगों ने याद किया। और वो सब चीज़ें, अब हो सकता है आप सब चीज़ें साथ साथ ना लिख पा रहे हो, लेकिन वहाँ पे आप लोग जैसे टेस्ट सबमिट करेंगे तो वहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड का ऑप्शन भी है। सेम वो पेपर जो आप अटैम्प्ट करेंगे वो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं विद सॉल्यूशन। चलिए अब आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपकी बेटी हमारी बेटी योजना के अंतर्गत वित्तीय सहायता की पात्रता के लिए अनुसूचित जाति या फिर या किसी बीपीएल परिवार में जन्मी पहली लड़की का जन्म डैश या उसके बाद होना चाहिए। भाई कौन से ऐसे उम्र वाले बच्चे होंगे या जन्म वाले बच्चे होंगे वो या उसके बाद वाले बच्चे जो इस योजना के पात्र होंगे? तो बताइए कौन सी योजना के बच्चे जो यहाँ पे हैं पात्र होंगे। पहला है 25 अगस्त 2015 के बाद अगर उनका जन्म हुआ है, या फिर 26 जनवरी 2015 के बाद अगर उनका जन्म हुआ है, 25 जनवरी 2015 के बाद, या 2 अक्टूबर 2015 के बाद। क्या सही आंसर करेंगे यहाँ पे? ऑप्शन इस क्वेश्चन को आसान बना रहे हैं सर, कैसे? बिल्कुल 22 जनवरी 2015 को हरियाणा में पानीपत से पानीपत से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की शुरुआत होती है, और इसी दिन के बाद से जन्मी जो लड़की है उनके लिए पहली बेटी के जो ये पात्रता निर्धारित करता है, और पहली बेटी के जन्म पर इक्कीस हजार रुपये का एलआईसी का बीमा करवाया जाता है, और दूसरी बेटी के जन्म के समय आवेदक जो है बालिका को उसके पाँच वर्ष पूरे होने तक हर वर्ष पाँच हजार रुपये, पाँच हजार रुपये हर वर्ष, कब तक दोस्तों? पाँच साल तक, पाँच साल तक उसको मिलेंगे। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट योजनाएं हैं। नेक्स्ट है मंगल नगर विकास योजना किस पर केंद्रित है? मंगल नगर विकास योजना, आप जानते हैं मंगल नगर विकास योजना कैसे किस पर केंद्रित है? या मंगल सेन हरियाणा के पूर्व उप सीएम डिप्टी सीएम होते थे मंगल सेन, इन्हीं के नाम पर इस योजना की शुरुआत जो है वो 2017-18 का जो बजट अनाउंस किया गया था, 2017-18 के बजट में 1000 करोड़ रुपए की राशि इसमें स्वीकृत की गई थी, और इसका खास काम क्या रखा गया था? अर्बन डेवलपमेंट, अर्बन डेवलपमेंट के लिए, शहरी विकास के लिए इस योजना को जो है वो शुरू किया गया था, मंगल नगर विकास योजना। तो यह कौन सी योजना होगी? शहरी क्षेत्रों में आधुनिक बुनियादी ढांचे के विकास के लिए इसकी शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसके बाद श्री विश्वकर्मा कौशल विश्वविद्यालय का स्थायी परिसर कहाँ स्थित है? विश्वकर्मा कौशल तो श्री स्किल यूनिवर्सिटी है दोस्तों, ये स्किल यूनिवर्सिटी है, ये इंडिया की नहीं पूरे भारत की, इंडियाज फर्स्ट स्किल यूनिवर्सिटी। मैं थोड़ा सा आप लोगों को व्यू दिखाऊंगा, इंडियाज फर्स्ट स्किल यूनिवर्सिटी। चलिए पहले हम लोग जो है एक बार इसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन ले लेते हैं।
ये देखिएगा श्री विश्वकर्मा स्किल यूनिवर्सिटी, और इसमें बिल्कुल यहाँ पे नीचे लिखा हुआ आप देख पा रहे होंगे first government skill university of India setup by government of Haryana. तो पहली यूनिवर्सिटी है जिसका सेटअप इंडिया की फर्स्ट स्किल यूनिवर्सिटी है, ये इसके नाम पे यहाँ पे लिखा हुआ है। अब हम लोग अपने क्वेश्चन पे आते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो ये श्री विश्वकर्मा स्किल यूनिवर्सिटी का स्थायी परिसर कहाँ पे दोस्तों? पलवल में। कहाँ पे होगा? पलवल में। ऑप्शन जो है ए हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिएगा। कौन सी हरियाणा राजकीय योजना क्रियाकलाप उन्मुख शिक्षा पर आधारित है? कौन सी योजना जो है वो शिक्षा पर आधारित है? लाडली योजना, अपनी बेटी अपनी शिक्षा योजना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना या मुख्यमंत्री शिक्षा दीक्षा योजना। तो कौन सी योजना है दोस्तों? मुख्यमंत्री शिक्षा दीक्षा योजना। इस योजना की शुरुआत वर्ष 2014 चौदह में गुरुग्राम से की गई थी। वर्ष 2014 में गुरुग्राम से की गई थी मुख्यमंत्री शिक्षा दीक्षा योजना। बेटी बचाओ बेटी योज, पढ़ाओ योजना आप लोगों को पता 22 जनवरी 2015 से इसकी शुरुआत कहाँ से की गई थी? पानीपत से इस योजना की शुरुआत की गई थी। दोनों ध्यान रखिए आप लोग योजना। मुख्यमंत्री शिक्षा दीक्षा योजना का काम शिक्षा से था, जबकि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ घटते लिंगानुपात को बढ़ाना और साथ साथ बेटी को शिक्षित करना दोनों था इसमें। तो उन्मुख शिक्षा पर आधारित योजना थी मुख्यमंत्री शिक्षा दीक्षा योजना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसके बाद हरियाणा में नवनिर्मित ईएसआईसी मेडिकल कॉलेज और अस्पताल कहाँ स्थित है? तो नवनिर्मित वर्ष 2015 में इसकी स्थापना की गई थी अंबाला, रोहतक, सोनीपत, फरीदाबाद। तो इसकी स्थापना फरीदाबाद जिले में की गई थी दोस्तों। फरीदाबाद हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर। औद्योगिक नगर है फरीदाबाद, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा है लेकिन मतदाता के हिसाब से सबसे बड़ा है। मतदाता सबसे अधिक है यहाँ पे, जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है क्योंकि क्षेत्रफल सबसे कम है और जनसंख्या क्या है सर्वाधिक है, तो जनसंख्या घनत्व भी क्या है जिले का सर्वाधिक है फरीदाबाद से। ठीक है, ईएसआईसी मेडिकल कॉलेज और अस्पताल की स्थापना वर्ष 2015 में की गई थी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हरियाणा में सिंधु घाटी सभ्यता के निम्न में से कौन सा उत्खनन सही सुमेलित नहीं है सिंधु घाटी सभ्यता का? पहला लिखा है मिताथल भिवानी, बिल्कुल मिताथल कहाँ पे दोस्तों? भिवानी में है, ये बिल्कुल सही है। राखीगढ़ी कहाँ पे पड़ता है? फतेहाबाद, बिल्कुल नहीं। राखीगढ़ी कहाँ पे पड़ता है दोस्तों? हिसार में। राखीगढ़ी कहाँ पे है? हिसार में। बनावाली जो है वो कहाँ पे है दोस्तों? यमुनानगर लिखा है, बिल्कुल नहीं। बनावाली कहाँ पे है? फतेहाबाद, पिंक सिटी में है। सीसवाड़ कुरुक्षेत्र लिखता है, बिल्कुल नहीं। सीसवाड़ कहाँ पे है दोस्तों? हिसार में है। सीसवाड़ जिसको नवपाषाण युग में रखा गया है। सीसवाड़ संस्कृति को किस युग में रखा गया है? नवपाषाण युग में रखा गया है। इस यहाँ इसको ध्यान रखिएगा। और इसकी खोज किसने करी थी? डॉक्टर सूरज भान ने। डॉक्टर सूरज भान ने इसकी खोज करी थी 1968 में, उन्नीस अड़सठ में। और लास्ट टाइम मैंने आप लोगों को बताया था मिताथल और मिताथल की खोज भी उन्नीस सौ सतासठ में डॉक्टर सूरज भान ने करी थी। मिताथल से क्या मिले दोस्तों? समुद्रगुप्त कालीन सिक्के। लगातार चीज़ों को इतनी बार पढ़ लो, इतनी बार पढ़ लो कि वो जुबान पे, माइंड में हर जगह सेट हो। समुद्रगुप्त कालीन सिक्के कहाँ से प्राप्त हुए हैं? मिताथल से प्राप्त हुए हैं। किस जिले में पड़ता है ये? भिवानी जिले में पड़ता है। सिक्कों के साथ मैंने क्या बताया था? समुद्रगुप्त कालीन जो सिक्के मिले हैं उस पर समुद्रगुप्त को वीणा वादन करते हुए पाया गया। वीणा वादन का मतलब क्या बताया गया? इसको संगीत प्रेमी कहा गया। क्या कहा गया दोस्तों इसको? संगीत प्रेमी। और यहाँ से यूं कह लीजिएगा इसको क्या कहा गया? कविराज की उपाधि इसको दी गई है, ये भी ध्यान रखेंगे। अच्छा, वहां पे मैंने आप लोगों को बताया बनावाली है, सीसवाड़ को नव पाषाण रखा गया, 1968 में इसकी डिस्कवरी हुई थी। चलिए, सिंधु घाटी सभ्यता से पेपर में क्वेश्चन पूछा ना जाए ऐसा बहुत कम होगा, ऐसा बहुत कम होगा। जितने भी यहाँ से क्वेश्चन बने सबको सेट करें। सिंधु घाटी सभ्यता के हरियाणा में स्थित किस केंद्र से मिट्टी का हल और जौ के साक्ष्य प्राप्त हुए? मिताथल, भिवानी, छपरा, खेड़ा, बनावाली। तो दोस्तों ये कहाँ से प्राप्त हुए हैं आप लोगों को पता होगा इसका आंसर। ये कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो बनावाली से प्राप्त हुए दोस्तों। मैंने लास्ट टाइम आप लोगों को बताया था जो राजा का मुकुट है, अनेक बार, लास्ट बार क्या, राजा का मुकुट, राजा का मुकुट ये कहाँ से प्राप्त हुआ है दोस्तों? कुणाल से। राजा का मुकुट कहाँ से प्राप्त हुआ है? कुणाल से। ये कहाँ पे है? फतेहाबाद, पिंक सिटी है फतेहाबाद। राजा का मुकुट यहाँ से प्राप्त हुआ है। जुते हुए खेत, जुते हुए खेत, जुते हुए खेत के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो ये बिल्कुल बनावाली से मिले हैं, जहाँ पे आपको हल और जौ के साक्ष्य भी मिले हैं। जुते हुए खेत के साक्ष्य यहाँ से। और जो राखी गढ़ी है, यहाँ से मैंने क्या बताया था, ये सबसे बड़ा सिंधु घाटी स्थल है, सबसे बड़ा सिंधु घाटी स्थल राखी गढ़ी। कौन सा? राखी गढ़ी। इनकी खास बातें हैं जो इनको यूनिक बनाती हैं। सबसे प्राचीनतम पूछेगा, सबसे प्राचीनतम तो क्या आंसर करोगे? फतेहाबाद का भेड़ाना, भेड़ाना सबसे प्राचीनतम स्थल है। फिर आपसे पूछेगा 5000 वर्ष पुराना 2 किलोग्राम धातु का प्रतीक, 2 किलोग्राम धातु का प्रतीक ये कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो आंसर करोगे भट्टू बुआण से। कहाँ से प्राप्त हुआ दोस्तों? भट्टू बुआण। ये भी फतेहाबाद में है, ये भी फतेहाबाद में है, ये बनावाली भी फतेहाबाद में है, ठीक है। और ये कुणाल भी कहाँ पे है? फतेहाबाद में। चार स्थल मैंने आप लोगों को फतेहाबाद के बताए हैं। सबसे बड़ा कौन सा? राखीगढ़ी। मिताथल की पहचान पिछले क्वेश्चन में आप लोगों को बता ही दिया, डॉक्टर सूरज भान ने 1967 में इसकी डिस्कवरी करी थी। और यहाँ से क्या मिले हैं? समुद्रगुप्तकालीन सिक्के। अब आगे बढ़ते हैं, ऐसे क्वेश्चन बहुत बढ़िया रहते हैं। स्वतंत्रता के बाद भारत में हड़प्पा के सबसे अधिक स्थल कहाँ खोजे गए हैं? पंजाब और हरियाणा में। तो क्या आंसर करोगे? पंजाब और हरियाणा। hssc बिल्कुल सही मानता है। नेक्स्ट है सच्चर फॉर्मूला।
नेक्स्ट क्वेश्चन कहाँ से पूछा है दोस्तों? सच्चर फॉर्मूले से पूछा हुआ है। आप सब जानते हैं सच्चर फॉर्मूला आते ही आप लोगों को क्या याद करना है? एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को सच्चर फॉर्मूला आता है और भाषा के आधार पर एक क्षेत्र कहा गया पंजाबी क्षेत्र, पंजाबी भाषा क्षेत्र, और दूसरा कहा गया हिंदी भाषा क्षेत्र। और जब भी मैंने क्लास में बताया है तो मैंने क्या कहा है, हिंदी भाषा क्षेत्र में खास बात क्या है कि इसमें शिमला और कांगड़ा को शामिल किया गया है, शिमला और कांगड़ा को इस पर शामिल किया। क्या पूछता है आप देखो, सच्चर फॉर्मूला में हिमाचल प्रदेश के किस जिले को हरियाणा का भाग प्रस्तावित किया गया था? किस जिले को किया गया था? परनाला, बिल्कुल शिमला, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। शिमला को हरियाणा का भाग प्रस्तावित किया गया था। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट कहाँ पे आ गई थी दोस्तों? शिमला में। और 17 जनवरी 1955 को इसका स्थानांतरण कहाँ पे कर दिया गया था? चंडीगढ़ में। शिमला अब किस राज्य की राजधानी है? हिमाचल प्रदेश की। हिमाचल प्रदेश कौन सा राज्य गठित हुआ था? आंसर करोगे सर अट्ठारहवां। कब बना था ये राज्य? 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला। इससे पहले अपना हरियाणा कौन सा राज्य था? सत्रहवां राज्य। और हिमाचल प्रदेश कौन सा है? अट्ठारहवां। वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के सीएम का नाम क्या है? जयराम ठाकुर जो है हिमाचल प्रदेश के सीएम हैं। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ो आगे। निम्नलिखित में से कौन सा आयोग केंद्र राज्य संबंधों पर गौर करने के लिए नहीं बनाया गया है? ध्यान से सुनना, कौन सा नहीं बनाया गया है? सरकारी आयोग बिल्कुल बनाया गया था साहब, 1983 की बात है। राजमन्नार समिति, ये भी राजमन्नार समिति तमिलनाडु गवर्नमेंट ने स्टेट और सेंटर के बीच संबंध के लिए बनाई गई थी राजमन्नार समिति। ये कब बनाई गई थी? 1970 की बात है। सोली सोराबजी, ये तो हरियाणा पुलिस पेपर में छाया रहा था आयोग, हरियाणा पुलिस पेपर में पढ़ा होगा सोली सोराबजी, पुलिस या फिर मॉडल पुलिस एक्ट के लिए, मॉडल पुलिस एक्ट के लिए है ना, मॉडल पुलिस एक्ट, तो यही गलत हो जाएगा। एम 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 पंछी आयोग भी, मतलब अगर ये एक पता था आप लोगों को तो आप लोग बिल्कुल आंसर कर सकते थे, क्योंकि सोली सोराबजी हरियाणा पुलिस कह सकते हो, पेपर में पूछा था मॉडल पुलिस एक्ट से संबंधित। सोली सोराबजी ऑप्शन सी जो है वो राज्य और केंद्र के बीच संबंधों से रिलेटेड नहीं है, तो ऑप्शन सी पे जाएंगे हम लोग, ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे सही आंसर होगा। नेक्स्ट पढ़ते हैं, वर्तमान में हरियाणा का कुल क्षेत्रफल कितना है? भाई हरियाणा पंजाब से अलग होता है, हरियाणा पंजाब से अलग होता है, और वर्तमान में और पहले भी 19, देखो क्षेत्रफल पे तो कोई फर्क नहीं पड़ा ना, आज 2022 आ गया है, छियासठ से लेके क्षेत्रफल में कोई फर्क नहीं पड़ा। उस समय 7 जिले थे हरियाणा में और आज वर्तमान में 22 जिले हैं, 22 जिले हैं, 6 मंडल हैं, ठीक है, 22 जिले, 6 मंडल, 5 पुलिस रेंज, 3 पुलिस कमिश्नरी हैं, एक सौ चौवन शहर आते हैं, एक सौ चौवन शहर हैं, ब्लॉक 142, 142 ब्लॉक है। ये आंकड़ा हमारा अभी का है, ठीक है, हमने एरिया नहीं बदला है। हम लोगों ने क्या बदला दोस्तों, प्रशासनिक हिसाब से कि हम सही कर पाएँ सब कुछ, इसलिए प्रशासनिक डेवलपमेंट के आधार पे हम लोगों ने अपने राज्य में ऐसे ऐसे जिले या फिर ये चीज़ें बनाई हैं। क्षेत्रफल वही चवालीस दो सौ बारह किलोमीटर स्क्वायर रहा, क्षेत्रफल चवालीस दो सौ बारह, भारत का कितना प्रतिशत, एक पॉइंट चौंतीस प्रतिशत। जम्मू कश्मीर यूटी बनने के बाद क्षेत्रफल के हिसाब से हरियाणा कौन से नंबर पे आ गया है, बीसवें स्थान पर आ गया है, बीसवां है देश में इसका, बीस क्षेत्रफल के हिसाब से। चलो आई होप ये तो बहुत बेसिक बात आपको पता। हरियाणा राज्य में प्रति वर्ष 23 सितंबर को शहीदी दिवस किसकी स्मृति में मनाया जाता है, 23 सितंबर को शहीदी दिवस। और अभी आप लोगों को पराक्रम दिवस भी ध्यान रखना है हरियाणा का, पराक्रम दिवस, ठीक है। बताओ, कल मैंने करंट अफेयर की क्लास थी उसमें बताया था पराक्रम दिवस कब मनाएगी हरियाणा सरकार। 23 सितंबर को शहीदी दिवस, बहादुर शाह, राजा नाहर, नाहर सिंह, अच्छा राजा नरसिंह है सॉरी, राव तुलाराम या नूर मोहम्मद खान। तो प्रतिवर्ष 23 सितंबर को शहीदी दिवस राव तुलाराम की स्मृति में मनाया जाता है, है ना। राव तुलाराम ध्यान रखेंगे, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में रेवाड़ी से बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा था इन्होंने। तो इनकी स्मृति में 23 सितंबर को क्या मनाया जाता है दोस्तों, शहीदी दिवस मनाया जाता है 23 सितंबर को। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन हरियाणा में बल्लभगढ़ का शासक था और भारत के स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय रूप से हासिल, आ, शामिल था? दोस्तों एक तो साहित्य अकादमी, हरियाणा का साहित्य, दूसरा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, अच्छा तीसरा सिंधु घाटी सभ्यता स्थल। ये टॉपिक वो हैं जो एग्जाम में पूछे जाने हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले। तो हरियाणा में बल्लभगढ़ का शासक कौन था? राजा नाहर सिंह। राजा नाहर सिंह, बल्लभगढ़ का शेर किसे कहा जाता है? राजा नाहर सिंह को कहा जाता है। इनके नाम से क्रिकेट स्टेडियम है बल्लभगढ़ में, क्रिकेट स्टेडियम, ठीक है दोस्तों, कहाँ पे है समझ गए हैं, बल्लभगढ़ में है। और नाहर सिंह वन्यजीव अभ्यारण्य ये कहाँ पे है? वन्यजीव अभ्यारण्य रेवाड़ी जिले में है, वन्यजीव अभ्यारण्य रेवाड़ी। और अभी जो रेवेन्यू क्लर्क वाले पेपर हुए थे इसमें एक क्वेश्चन पूछा गया था, राजा नहर सिंह, नाहर सिंह के जो महल है उसके पूर्ववर्ती हिस्सों का निर्माण उनके किस पूर्वज ने करवाया था? तो राव बलराम नाम ध्यान रखेंगे, राव बलराम ने। राजा नाहर सिंह के महल में जो कि फरीदाबाद में है, यहाँ पे नवंबर में प्रत्येक साल उन्नीस सौ छियानवे से लेकर अब तक कार्तिक सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन किया जाता है। कार्तिक सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन किया जाता है उन्नीस सौ छियानवे से लेकर, ध्यान रखेंगे ना, कार्तिक सांस्कृतिक महोत्सव का, महोत्सव का आयोजन पर्यटन विभाग उन्नीस सौ छियानवे से इन्हीं के महल में करता है, ठीक है। ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। राव बलराम पूर्ववर्ती हिस्सों का निर्माण करवाया था, इनके पूर्वज थे नाहर सिंह, बल्लभगढ़ के शेर कहे जाते हैं। और क्रिकेट स्टेडियम हो गया, वन्यजीव अभ्यारण्य हो गया है, काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आप इनसे पढ़ सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग।
क्योंकि अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं ना हम लोगों से ऐसे क्वेश्चन। एक मैं आप लोगों से पूछ लूं, यहाँ पे राजा नाहर सिंह को फांसी कब दी गई थी? कमेंट कर दीजिए, फटाफट से बता दीजिए राजा नाहर सिंह को फांसी कब दी गई थी। कलसिया के राजा ने हरियाणा के किस शहर में किला बनवाया? कलसिया के राजा ने, कलसिया क्या थी दोस्तों? ब्रिटिश का जो पंजाब का अपना प्रांत था, पंजाब प्रांत की एक रियासत थी, पंजाब प्रांत की एक रियासत थी कलसिया। अच्छा, फिर कलसिया रियासत थी, इसकी स्थापना 1760 में किसने करी थी? महाराजा गुरबख्श सिंह ने करी थी इसकी स्थापना, गुरबख्श सिंह संधू ने, गुरबख्श सिंह संधू ने इसकी स्थापना 1760 में करी थी। इसी रियासत ने के राजा ने कहाँ पे किला बनवाया था? जींद में, पानीपत में, छछरौली में या फिर कैथल में? तो क्या आंसर करोगे? आप सबको पता तो है ही, छछरौली में किला बनवाया था। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय यहाँ का शासक कौन था? शोभा सिंह। कौन था यहाँ का शासक दोस्तों? शोभा सिंह यहाँ का शासक था। नेक्स्ट पढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। इसके बाद हरियाणा के अलावा दूसरे कौन से राज्य हैं? बड़ा सा क्वेश्चन है, पहले पढ़िएगा। हरियाणा के अलावा दूसरे कौन से राज्य हैं जिन्होंने अपने क्षेत्र में ड्रग के खतरे से प्रभावी रूप से निपटने के लिए डाटा और सूचना साझा करने के लिए पंचकुला में एक संयुक्त सचिवालय का हिस्सा बनाने का इरादा किया है? हरियाणा के अलावा और भी राज्य हैं जिन्होंने ड्रग से खतरे के निपटने के लिए पंचकुला में एक संयुक्त सचिवालय बनाने की घोषणा की। पंजाब, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, सिक्किम। पंजाब, राजस्थान, दिल्ली, मध्य प्रदेश। पंजाब, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। और चौथा ऑप्शन है पंजाब, हिमाचल, उत्तर प्रदेश। तो बताइएगा ड्रग से निपटने के लिए किसने संयुक्त रूप से जो है यहाँ पे पंचकुला में एक सचिवालय बनाने की घोषणा की है? तो दोस्तों हरियाणा के अलावा पंजाब, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, राजस्थान और उत्तर प्रदेश राज्य ने पंचकुला में एक संयुक्त सचिवालय बनाने की घोषणा की है ड्रग के खतरे को निपटने के लिए। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। वर्तमान में हरियाणा में नगर निगम कितने हैं बताओ? वर्तमान में हरियाणा में नगर निगम आप सब जानते हैं ग्यारह, और ग्यारहवां नगर निगम कौन सा है दोस्तों? मानेसर। कौन सा ऐसा जिला है जिसमें दो नगर निगम है? तो क्या आंसर करोगे? गुरुग्राम, क्योंकि गुरुग्राम में भी है, मानेसर में भी है। मानेसर सबसे नवीनतम नगर निगम है जिसकी स्थापना कब की गई थी? 2020 में। अच्छा जी, ये सबसे नवीनतम है तो सबसे प्राचीनतम फिर कौन सा हुआ हरियाणा का? या सबसे पहला कहेंगे किसे? फरीदाबाद को। अच्छा, फरीदाबाद कब बना था फिर? उन्नीस सौ चौरानवे में। ये हरियाणा का पहला। अच्छा, हरियाणा का पहला तो भारत का पहला याद कर लो चेन्नई, भारत का पहला चेन्नई, चेन्नई भारत का पहला नगर निगम। तो मानेसर हुआ, गुरुग्राम हुआ, फरीदाबाद हुआ, उसके बाद सारे अच्छे अच्छे शहर ले आओ। हिसार हो गया है, अच्छा पानीपत हो गया है, पानीपत, रोहतक हो गया है, सोनीपत हो गया है, सोनीपत, उसके बाद पंचकुला, पंचकुला भी हो गया है और पंचकुला के नीचे अम्बाड़ा हो गया है, अम्बाड़ा के नीचे फिर यमुना नगर हो गया है, उसके साथ करनाल को कैसे भूल सकते हैं, हरियाणा का पेरिस है। हो गए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, बिल्कुल ये ग्यारह नगर निगम है दोस्तों, ग्यारह। सबसे प्राचीनतम सबसे पहला नगर निगम फरीदाबाद उन्नीस सौ चौरानवे में, सबसे नवीनतम मानेसर 2020 में। कौन सा जिला जिसमें दो नगर निगम? गुरुग्राम। निम्नलिखित में से कौन सा हरियाणा का एक नगर निगम नहीं? याद कैसे रखोगे? हिसार, पानीपत, रोहतक, सोनीपत, पंचकुला, अंबाला, यमुनानगर, करनाल। ठीक है, इन सबको पढ़ना है, सबको याद करना है। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे चलिएगा। हरियाणा में गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन है? गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन है? पहली बात, गौ सेवा आयोग का गठन कब किया गया था? 2015 में गौ सेवा आयोग का गठन किया गया था। ठीक है, गौ सेवा कुल 11 इसमें सदस्य होते हैं, 11 सदस्य। वर्तमान में अध्यक्ष हैं श्रवण कुमार गर्ग। कौन है दोस्तों? वर्तमान में अध्यक्ष श्रवण कुमार गर्ग। गौ संरक्षण अधिनियम भी आया था जिसमें गौ हत्या पर कितनी दोस्तों? गौ हत्या पर 10 वर्ष प्लस 1 लाख जुर्माना और तस्करी, हत्या के लिए तस्करी करने पर 7 वर्ष कैद प्लस आ, कितना जुर्माना था? 70,000 जुर्माने का प्रावधान था। तो ये भी ध्यान रख सकते हो आप लोग, गौ संवर्धन एवं संरक्षण अधिनियम आया हरियाणा में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसके बाद हरियाणा में निम्नलिखित में से किस भाग का गठन हुआ है? नया भाग विभाग बना है हरियाणा में, कौन सा? नागरिक संशोधन के सूचना, मुख्य विद्युत निरीक्षक, खाद्य एवं औषधि प्रशासन, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हरियाणा में नागरिक संशोधन की सूचना एक नया विभाग बना है और आप लोग लिख सकते हैं इंग्लिश में citizen resources, citizen resources information. ये तो हो गया हरियाणा का। अब एक बहुत खास क्वेश्चन आप लोगों से पूछता हूँ, इंडिया में भी एक नया विभाग बनाया गया और इसके पहले जो मंत्री हैं आ, कौन है वो? अमित शाह। अमित शाह इसके मंत्री। कौन सा नया विभाग हरियाणा में बनाया गया जिसमें लास्ट टाइम जो मोदी कैबिनेट में फेरबदल हुआ था उसमें अमित शाह को उस विभाग का मंत्री बनाया गया है। चलिए फटाफट से कमेंट कीजिएगा, आपका कमेंट, आपका रिस्पॉन्स बहुत वैल्यूबल रहेगा हमारे लिए। और दूसरा कि अगर आपको नहीं पता ना, देखो कितनी अच्छी बात है ये, आप लोग यहाँ से सीखेंगे, आप दो बार इसको बोलेंगे, फिर गूगल में टाइप करेंगे और फिर कमेंट में टाइप करेंगे, तब तक आप तीन चार बार कर चुके होंगे और वो चीज़ आप कभी नहीं भूलेंगे। इसलिए ना कमेंट किया करो, वीडियो देख रहे हो पूरी, कमेंट करना बहुत जरूरी है, कमेंट कीजिएगा, रिस्पॉन्स जरूर दें अपना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसके बाद फजल अली आयोग की रिपोर्ट कब प्रस्तुत हुई थी? ये आप सब जानते हैं। पहली बात, फजल अली आयोग का गठन कब किया गया था? फजल अली आयोग है, देखिएगा फजल अली आयोग, देखिए 23 जो मैं यहाँ पे लिखना चाह रहा था वो 23 अप्रैल 1966 था, वो जेसी शाह आयोग था, जेसी शाह आयोग का गठन किया गया था और इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट 31 मई 1966 को दी थी। ये वो नहीं है, ये फजल अली आयोग है। फजल अली आयोग जब राज्य पुनर्गठन हो रहा था जिसके तहत 1956 में सातवां संविधान संशोधन होता है, इस आयोग को गठित कब किया गया था, इस आयोग ने रिपोर्ट कब दी थी, ये भी दोनों बातें जरूरी हैं। तो कब रिपोर्ट दी थी दोस्तों? 22 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को तो इस आयोग का गठन हुआ था। 22 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को इस आयोग का गठन हुआ था और 30 दिसंबर 1955 को इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। तो 1955 पे जाएंगे, 1955 पे इस आयोग ने जो अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत कर दी थी। फजल अली आयोग, ध्यान रखिएगा, कई बार इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं 1955, लेकिन देखिए 30 दिसंबर 1955 डिटो डेट मैंने आप लोगों को बता दी है, लेकिन hssc का आंसर जो था फर्स्ट आंसर की में वो 1956 था, ठीक है। hssc ने 1956 आंसर करा, तो एक ही बात है 1956 में भी, क्योंकि 1955 से बहुत पहले की बात है। तीस बाईस दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को इसका गठन, ये भी गठन वाला भी, मतलब hssc का आंसर अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो hssc ने कहा है कि फजल अली आयोग का गठन जो है उन्नीस सौ चौवन में किया गया था और इस आयोग ने रिपोर्ट कब प्रस्तुत की थी तो उन्नीस सौ छप्पन। ये दो डेट आप बिल्कुल ध्यान रखिए जिसको hssc ने सही मार्क किया है, ठीक है। सरदार के एम पाणिकर और हृदयनाथ कुंजरू और फजल अली, ये इस आयोग में थे जिसके अध्यक्ष फजल अली, फजल अली थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं इसके बाद। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, कलाम ए नौरंग किसके द्वारा लिखी कविताओं का संकलन है? कमाल, कलाम ए नौरंग, तो कलाम ए नौरंग जो है अल्ताफ हुसैन हाली बिल्कुल नहीं, मुरारी लाल शर्मा, सैयद गुलाम भीख की एक रचना है, तो ऑप्शन जो हमारा सी सही आंसर हो जाएगा। अल्ताफ हुसैन हाली के बारे में कई बार बता चुका, अठारह सौ सैंतीस में पानीपत में इनका जन्म होता है, पानीपत में, और उन्नीस सौ चार में इनको शमसुल उलेमा की उपाधि से अंग्रेज सरकार या ब्रिटिश सरकार जो सम्मानित करती है उन्नीस सौ चार में। और हरियाणा उर्दू अकादमी, उर्दू अकादमी जो प्रत्येक वर्ष इन्हीं के नाम पर एक हाली पुरस्कार इन्हीं की स्मृति में दिया जाता है, हाली पुरस्कार, ये एक राष्ट्रीय पुरस्कार है। और अब इसके तहत जो राशि है वो तीन लाख रुपए है। कितनी है दोस्तों? तीन लाख रुपए इसके तहत राशि दी जाती है। एक राष्ट्रीय पुरस्कार है, उर्दू अकादमी इसको देती है, हरियाणा उर्दू अकादमी, जरूर ध्यान रखिएगा। चलिए यहाँ से आप लोगों ने ध्यान रखना है, कलाम ए नौरंग किसके द्वारा लिखी कविताओं का संकलन है? तो सैयद गुलाम भीख के द्वारा लिखी कविताओं का संकलन है। नेक्स्ट देखिएगा, अयोध्या प्रसाद गोयलिया ने उर्दू साहित्य में शुरू किए थे, क्या शुरू किए थे भाई? दोहे, शायरी, कविता या फिर सोनेट। क्या आंसर करोगे? क्या आंसर करेंगे हम लोग? अयोध्या प्रसाद गोयलिया ने, गोयलिया है दोस्तों, कोयल गोयलिया है, ठीक है, गोयलिया, गोयलिया ने उर्दू साहित्य में शायरी शुरू की थी, शायरी। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। इनका जन्म हरियाणा में गुरुग्राम जिले में होता है, इनका जन्म हरियाणा के गुरुग्राम जिले में होता है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट इनकी रचना है जिन खोजा तिन पाइया, जिन खोजा तिन पाइया, तिन पाइया, ये बहुत बार hssc ने पूछी है। जिन खोजा तिन पाइया, अयोध्या प्रसाद गोयलिया ने उर्दू साहित्य में शायरी शुरू की, जन्म गुरुग्राम जिले में हुआ। जिन खोजा तिन पाइया किसकी रचना है? तो अयोध्या प्रसाद गोयलिया की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं इसके बाद, टूटते बंधन उपन्यास के लेखक कौन है? ये भी बहुत बार पूछा है। कई रचनाएं ऐसी हो गई हैं जो बहुत फेमस हो गई हैं। टूटते बंधन, तो इसके साथ साथ आपको पता होगा टूटते बंधन के साथ सीप का मोती, टूटते बंधन के साथ ध्यान रखेंगे सीप का मोती, तरासे हुए पत्थर, तरासे हुए पत्थर, सीप का मोती, तरासे हुए पत्थर, मुझे भूल जाना, मुझे भूल जाना, जाल और मुक्ति, जाल और मुक्ति, ये सब जो हैं किसकी लिखी हुई है? जाल और मुक्ति, ये सब टूटते बंधन जिन्होंने लिखा है। क्या आंसर करेंगे दोस्तों? हेमराज निर्गम। हेमराज निर्गम की करते हैं ये सबकी रचना हेमराज निर्गम ने करी है। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। टूटते बंधन, सीप का मोती, तरासे हुए पत्थर, मुझे भूल जाना, जाल और मुक्ति, ये सब हेमराज निर्गम ने लिखी हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, समाचार वाचक मीमांसा मलिक का संबंध कहाँ से है? समाचार वाचक है मीमांसा मलिक, इनका संबंध किस जिले से है? सिरसा से, पंचकुला से, सोनीपत से, रोहतक से। रोज एक आध एक आध क्वेश्चन मैं यहाँ से लेके आता हूँ इनका, ताकि आप लोगों को ध्यान रहे कि ऐसे क्वेश्चन आते हैं। कभी पूछेगा सोनू निगम कहाँ से हैं, कभी पूछेगा जूही चावला कहाँ से हैं, कभी पूछेगा आपसे मल्लिका सहरावत कहाँ से हैं, सुनील दत्त साहब कहाँ से हैं, है ना। तो ये सब ध्यान रखने वाले टॉपिक हैं। सतीश कौशिक आपसे पूछेगा कहाँ से हैं, तो मीमांसा मलिक सोनीपत से हैं, समाचार वाचक हैं ये। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन यहाँ पे, जनता की सुविधा के लिए वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में यहाँ से यहाँ पर्यटन कोर्ट कैंप लगाया जाता। जनता की सुविधा के लिए उन्नीस सौ अट्ठानवे में पर्यटन कोर्ट कैंप कहाँ पे लगाया गया था? बताओ क्या आंसर करोगे, कहाँ पे पर्यटन कोर्ट कैंप लगाया गया था? पानीपत में, कुरुक्षेत्र में, करनाल में, या इनमें से कोई नहीं? लास्ट क्लास में मैंने आप लोगों को बताया था कि जो पर्यावरण न्यायालय है उनकी स्थापना कहाँ पे की गई थी। पर्यावरण न्यायालय फरीदाबाद और कुरुक्षेत्र था, है ना, फरीदाबाद और कुरुक्षेत्र था। वहां पे मैंने आपको बताया था जो मोबाइल कोर्ट है वो कहाँ पे थी? मेवात में। यहाँ पे पूछा पर्यावरण कोर्ट कैंप कोर्ट जो है वो उन्नीस सौ अट्ठानवे में करनाल में, ठीक है, पर्यावरण कोर्ट कैंप लगाया जाता है तो उन्नीस सौ अट्ठानवे से करनाल में। ऑप्शन जो है सी हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा। और पर्यावरण न्यायालय से संबंधित आप एक और ध्यान रख सकते हो, एनजीटी, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण, इसकी स्थापना वर्ष 2010 में की गई थी, वर्ष 2010 में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन इसके बाद, इस आरक्षित क्षेत्र में दिल्ली पर्वतीय श्रेणी के अवशेषों में से एक उपस्थित है। भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य नहीं, बिल्कुल ये तो झज्जर में है। कहाँ पे दोस्तों? ये झज्जर में। असोला भट्टी वन्यजीव अभ्यारण्य, नाहर वन्यजीव अभ्यारण्य रेवाड़ी में है। अबूब शहर तो बिल्कुल नहीं है, तो कहाँ पे दोस्तों? सिरसा में। असोला भट्टी वन्यजीव अभ्यारण्य होगा, असोला भट्टी वन्यजीव अभ्यारण्य, ये एक इको सेंसिटिव जोन है, इको सेंसिटिव जोन है ये, सेंसिटिव जोन। ये असोला भट्टी बहुत बार पूछा है, इस पे स्टार लगा लीजिएगा। सेम क्वेश्चन, इस आरक्षित क्षेत्र में दिल्ली पर्वतीय श्रेणी के अवशेषों में से एक उपस्थित है, असोला भट्टी वन्यजीव अभ्यारण्य हो जाएगा आंसर। इसके बाद है नेक्स्ट हमारा भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे स्थित है? तो आसान सा आंसर है, भिंडावास कहाँ पे दोस्तों? झज्जर में है। खापरवास भी कहाँ पे है? झज्जर में। भिंडावास और खापरवास दोनों झज्जर में है। गुरुग्राम में कौन सा है दोस्तों? सुल्तानपुर, सुल्तानपुर, ठीक है। सुल्तानपुर को पक्षी विहार के रूप में कब? 1971 में। क्या नाम था? सलीम अली पक्षी विहार के नाम से भी जाना जाता है, सलीम अली पक्षी विहार के नाम से भी इसे जाना जाता है। उन्नीस सौ बहत्तर में इसे जलीय पक्षी हेतु आरक्षित घोषित किया गया।
जलीय पक्षी हेतु इसे आरक्षित उन्नीस सौ बहत्तर में की। पीटर जैक्सन का, पीटर जैक्सन का इसमें इंपॉर्टेंट रोल रहा है, पीटर जैक्सन संरक्षित क्षेत्र के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं और सुल्तानपुर का खास ध्यान रख सकते हो, इसे इस बार रामसर वेटलैंड साइट का टैग भी मिला है, रामसर आर्द्र भूमि सूची में इसे शामिल किया गया है। नेक्स्ट है हमारा डैश में एक विरासत संग्रहालय भारत में इकलौता अस्तित्व सहित भाप का इंजन, कितनी बार बता चुका हूं, भाप का इंजन दोस्तों कहाँ पे है? रेवाड़ी में। कहाँ पे है? रेवाड़ी में। कब बना था ये? 1855 में बना था। भाप वाला इंजन है, इतना फेमस है। वैसे ही बिजली वाला भी, बिजली की कौन सी ट्रेन है दोस्तों? सवारी गाड़ी डेक्कन क्वीन के नाम से। क्या नाम है? डेक्कन क्वीन। और भाप वाले का नाम क्या है? फेरी क्वीन। क्या नाम है दोस्तों? फेरी क्वीन के नाम से इसको जाना जाता है। और बिजली वाली डेक्कन क्वीन। हरियाणा का सबसे पुराना रेलवे स्टेशन कौन सा है? रेवाड़ी। कब बना था? 1873 में बना था। कहाँ से कहाँ तक? दिल्ली से रेवाड़ी तक ट्रेन चली थी। बयासी किलोमीटर लंबी ट्रेन, सॉरी बयासी किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल करा था इसने रेवाड़ी तक। और पहली ट्रेन भारत की अठारह सौ तिरपन में। चलिए, इतनी सारी बातें बहुत हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, प्रदेश में बड़े बस डिपो की संख्या कितनी है? प्रदेश में बड़े बस डिपो की संख्या कितनी है? 12, 13, 24 और 25। क्या आंसर करोगे? प्रदेश में बड़े बस डिपो की संख्या को लेकर जब क्वेश्चन आया है तो 24 हैं दोस्तों। बड़े बस डिपो हरियाणा में कितने? 24 हैं। और छोटे वाले कितने हैं? 13 हैं। और बस स्टैंड, बस अड्डे जिनको बोला जाता है, बस अड्डे, डिपो थोड़ा अलग है, बस अड्डे 97 हैं हरियाणा में बस अड्डे। और हरियाणा रोडवेज इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन की स्थापना कब हुई थी? 19। आगे आप लोग बताओ कब हुई थी? इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? गुरुग्राम। कहाँ पे इसका हेडक्वार्टर? गुरुग्राम में है। ध्यान रखिएगा कब हुई थी हरियाणा रोडवेज इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन की स्थापना? नवंबर उन्नीस सौ सतासी में। छोटे बड़े डिपो ध्यान रखिएगा, hssc कुछ भी पूछ सकता है। बड़े कितने हैं? 24 हैं, छोटे डिपो 13 हैं और बस अड्डे 97 हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। और हरियाणा के परिवहन मंत्री कौन है? तो मूलचंद शर्मा, हरियाणा के परिवहन मंत्री हैं मूलचंद शर्मा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, हरियाणा में नागरिक उड्डयन संस्थान शुरू हुआ था 3 अप्रैल 1999 को, 1 अप्रैल 1999, 2 अप्रैल 1999 और 1 अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठानवे को। बिल्कुल तारीखें दी हुई हैं। तो हरियाणा जो है नागरिक उड्डयन संस्थान कब शुरू हुआ था, डिटो डेट आपको पता हो तो आंसर 1 अप्रैल 1999 को हरियाणा में नागरिक उड्डयन संस्थान की स्थापना हुई थी। नागरिक उड्डयन मंत्रालय हरियाणा में किसके पास है? तो डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला के पास है। और भारत में मोदी कैबिनेट में मिनिस्टर कौन है? यूनियन मिनिस्टर अगर आपसे पूछे नागरिक उड्डयन मंत्रालय किसके पास है, तो राज्यसभा सांसद है, मध्य प्रदेश से आते हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया। ज्योतिरादित्य सिंधिया जो हैं वर्तमान में नागरिक उड्डयन मंत्री हैं। और अब हरियाणा में कितनी हवाई पट्टियां हैं? हरियाणा में कितनी हवाई पट्टियां हैं वो आपसे पूछेगा तो क्या आंसर करोगे? 7।
हवाई पट्टियाँ कितनी है दोस्तों? सात है। ठीक है, पाँच असैनिक हवाई पट्टियाँ हैं, दो नागरिक सॉरी पाँच असैनिक हो गए, दो सैनिक कह सकते हो, अंबाला और सिरसा, और पाँच असैनिक हवाई पट्टियाँ हैं। चलिए, और हिसार, करनाल और पिंजौर के उड्डयन के अंदर यहाँ से फ्लाइंग ट्रेनिंग दी जाती है। नेक्स्ट है, पानीपत के बहोली में कौन सा कारखाना लगाया गया है? पानीपत के बहोली में कौन सा कारखाना लगाया गया है? बहोली जानते ही होंगे, तेल शोधक कारखाना है यहाँ पे। कौन सा कारखाना है दोस्तों? तेल शोधक कारखाना है। कहाँ पे लगाया गया है? पानीपत के बहोली में ये लगाया गया है तेल शोधक कारखाना। अच्छा, इसकी स्थापना कब की गई थी? अच्छा, जब इसकी स्थापना की गई थी पहले ही किसमें आता था? पानीपत जिला करनाल जिले में आता था। किस जिले में आता था दोस्तों? करनाल जिले में आता था इसकी स्थापना के समय, यानी 1980 में। पानीपत जिला कब बनता है? 1989 में। 1989 में पानीपत जिला बनता है। बाहोली में सबसे पहले जल पंचायत का आयोजन किया गया था। हरियाणा की पहली जल पंचायत कहाँ पे दोस्तों? बाहोली में। ऐसे गांव फेमस होते हैं इसलिए वो पेपर में पूछे जाते हैं कि बाहोली कहाँ पे, तो आप कहोगे पानीपत में है। ठीक है, आसान कला पूछेगा तो कहाँ पे कहोगे सर? पानीपत में। यहाँ पे क्या है? यहाँ पे पानीपत थर्मल पावर स्टेशन है पानीपत में, जिसकी स्थापना 79 में की गई थी। 1979 में इसकी स्थापना की गई थी। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। और ये एक खास बात और है, लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था दक्षिण एशिया का, दक्षिण एशिया का सेकंड लार्जेस्ट है ये, सेकंड सबसे बड़ा, दक्षिण एशिया का सेकंड लार्जेस्ट तेल शोधक कारखाना है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसके बाद चौधरी देवीलाल हर्बल पार्क हरियाणा के किस जिले में स्थित है? यमुनानगर में, पानीपत में, रेवाड़ी में या मेवात में? इसकी पूरी लिस्ट आप लोग तैयार कर सकते हैं हर्बल पार्क की। इसे चौधरी देवीलाल रुद्राक्ष पार्क के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी आप लोग ध्यान रख सकते हैं। रुद्राक्ष, रुद्राक्ष पार्क भी कहा जाता है। ये हरियाणा के किस जिले में आता है दोस्तों? यमुनानगर जिले में है रुद्राक्ष पार्क। कुरुक्षेत्र में अगर पूछेगा तो अर्जुन वाटिका है। अर्जुन वाटिका कहाँ पे है? कुरुक्षेत्र में। करनाल में पूछेगा तो क्या कहोगे? अशोक वाटिका। अशोक वाटिका कहाँ पे? करनाल में। और लास्ट टाइम मैंने आप लोगों को सुभाष चंद्र बोस पार्क बताया था अंबाला में, है ना। ये सारे पार्क हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको ध्यान रखिएगा। चलिए एक पार्क मैं आप लोगों से यहाँ से पूछ लेता हूँ, आप लोग बताइएगा, आदि बद्री हर्बल वाटिका कहाँ पे स्थित है? आदि बद्री हर्बल वाटिका कहाँ पे स्थित है? हर्बल वाटिका। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं इसके बाद। नेक्स्ट है हमारा सोनीपत नगर किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? एक बहुत खास क्वेश्चन लिया, बाकी तो आप लोग जानते ही हैं कि सोनीपत जो नगर है वो साइकिल उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, तो ऑप्शन बी तो बिल्कुल सही आंसर होगा। यहाँ पे एटलस की साइकिल है ना, एटलस के साथ साथ मिल्टन के साइकिल का निर्माण होता है, तो दोनों ध्यान रखेंगे। मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है यहाँ पे। अभी लास्ट टाइम पेपर में पूछा गया था याकुल्ट संयंत्र, कौन सा दोस्तों? याकुल्ट। इसका पूरा नाम भी आप लोग देख सकते हैं, डानोने डानोने याकुल्ट संयंत्र, सॉरी याकुल्ट डानोने संयंत्र ये कहाँ पे है? सोनीपत में। पेपर में सिर्फ यही पूछा था कि याकुल्ट संयंत्र हरियाणा के किस जिले में है, तो आंसर आया था सोनीपत जिले में। किस जिले में दोस्तों? सोनीपत जिले में है। और कल की क्लास में मैंने आप लोगों को बताया था कि एक पेपर में क्वेश्चन पूछा था कि H S I I D C ने हरियाणा के किस शहर में या किस जिले में जो है टेक्सटाइल पार्क स्थापित किया है, तो वो भी आप लोग ध्यान रख सकते हैं। टेक्सटाइल पार्क वो भी सोनीपत जिले में है, टेक्सटाइल पार्क ये कहाँ पे है दोस्तों? बरही में, B A R H E Barhi Sonipat में है। और इसके साथ मैंने आप लोगों को कल बताया था कि पेट्रो हब पानीपत में, एक्सपोर्ट प्रमोशन पार्क कुंडली में, कई सारी चीज़ें बताई थी। एक्सपोर्ट प्रमोशन पार्क ये भी कहाँ पे? कुंडली सोनीपत में, ये ध्यान रखेंगे। फुटवियर पार्क, फुटवियर पार्क ये कहाँ पे दोस्तों? बहादुरगढ़ में, बहादुरगढ़ में फुटवियर पार्क स्थापित होगा बहादुरगढ़ में। और सूती वस्त्र लिखा है ना, बस एक अलग सी बात बता दो, सूती वस्त्र उद्योग के लिए फतेहाबाद जिला फेमस है, फतेहाबाद। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसके बाद मोहाली और चंडीगढ़ के साथ निम्नलिखित में से कौन सा ट्राई सिटी का हिस्सा है? मोहाली, चंडीगढ़ के साथ साथ पंचकुला, पंचकुला, मोहाली और चंडीगढ़ को संयुक्त रूप से ट्राई सिटी कहा जाता है। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। पहली महिला वकील और उन्नीस सौ चौवन में विधानसभा के सदस्य के तौर पर चुने जाने वाली हरियाणा की पहली महिला कौन है? चंद्रावती श्योराण, सन्नो देवी, रेणुबाला, प्रसन्ना देवी। तो ये आप सब जानते भी होंगे इनके बारे में। ये चंद्रावती श्योराण है। हमारा ऑप्शन जो है ए इसका सही आंसर हो जाएगा। और ये पहली महिला सांसद रही हैं हरियाणा की चंद्रावती, भिवानी से। बंसीलाल को इन्होंने हराया था चंद्रावती। और करनाल से मेयर हैं रेणुबाला। सन्नो देवी विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष रही हैं। और भारत के किसी भी राज्य की बात कर रहा हूं मैं, हरियाणा की तो थी ही, भारत के किसी भी राज्य की पहली महिला अध्यक्ष और हरियाणा की वैसे भी महिला अध्यक्ष या फिर ना भी पूछे, हरियाणा के पहले अध्यक्ष भी पूछे तो सन्नो देवी ही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राजीव गांधी सरकार में निम्नलिखित में से कौन केंद्रीय मंत्री के रूप में कार्यरत हैं, कार्यरत थे और जिन्हें कृषि, पर्यावरण और वन सहित विभिन्न विभागों का कार्यभार सौंपा गया था? राजीव गांधी सरकार में यूनियन कैबिनेट में कौन थे? बंसीलाल, भजनलाल। बंसीलाल थे, लेकिन बंसीलाल के पास कौन सा विभाग था दोस्तों? रेलवे। लेकिन इस समय की बात नहीं है जब ये बात कर रहे हैं। रेलवे परिवहन मिनिस्टर थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट वाला रक्षा, यानी ये डिपार्टमेंट बंसीलाल के पास थे। इस क्वेश्चन का आंसर होगा भजनलाल, जो कि केंद्र में जो है पर्यावरण और वन सहित कई इंपॉर्टेंट विभागों के कृषि और पर्यावरण मंत्री रहे थे, भजनलाल हो जाएगा। जो बंसीलाल है, इन्होंने हरियाणा विकास पार्टी की स्थापना करी थी। हरियाणा विकास पार्टी की स्थापना कब करी थी? उन्नीस सौ इक्यानवे में करी थी। चुनाव चिन्ह क्या था? लड़का और लड़की, लड़का लड़की चुनाव चिन्ह था। इस पार्टी की सरकार कब बनी थी? उन्नीस सौ छियानवे में बनी थी। कांग्रेस में विलय कब हो गया था? 2004 में। इतनी बातें ध्यान रख सकते हो। लौह पुरुष हरियाणा का कहा जाता है इन्हें, आधुनिक हरियाणा का निर्माता। वहीं भजनलाल की अगर हम लोग बात करते हैं तो हरियाणा जनहित कांग्रेस का निर्माण कराया करा था इन्होंने 2 दिसंबर दो हज़ार को, 2 दिसंबर 2007 को। चुनाव चिन्ह क्या था? ट्रैक्टर चुनाव चिन्ह था। और अप्रैल 2016 में कांग्रेस में विलय हो गया था। एक तीसरी पार्टी और है, आप लोग ध्यान रख सकते हैं, विशाल हरियाणा पार्टी। विशाल हरियाणा पार्टी, विशाल हरियाणा पार्टी का गठन उन्नीस सौ बासठ, जो सेकंड सीएम हुए थे हमारे राव बीरेंद्र सिंह, राव बीरेंद्र सिंह, ये पहले गैर कांग्रेसी सीएम थे राव बीरेंद्र सिंह। और हरियाणा लोकदल की अगर हम लोग बात करें, हरियाणा लोकदल पार्टी, हरियाणा लोकदल पार्टी का गठन देवीलाल ने करा था। देवीलाल ने कब करा था दोस्तों? उन्नीस सौ छियानवे में। उन्नीस सौ छियानवे में। बाद में इसका नाम जो आईएनएलडी कर दिया गया था अठानवे के अंदर, उन्नीस सौ अठानवे में आईएनएलडी। और इसका जो चुनाव चिन्ह है वो चश्मा है, चश्मा इसका चुनाव चिन्ह है। चौधरी देवीलाल से ना कई बार के पेपर में क्वेश्चन आता है कि बुढ़ापा पेंशन कब शुरू की गई हरियाणा में? उन्नीस सौ सतासी में हरियाणा में बुढ़ापा पेंशन चौधरी देवीलाल ने शुरू की थी, बुढ़ापा पेंशन। और ठीक अगले साल इन्होंने जो कृषि ऋण थे वो माफ़ कर दिए थे उन्नीस सौ अट्ठासी में। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। इसके बाद काफ़ी सारी बातें हुई यहाँ। रानिया विधानसभा क्षेत्र हरियाणा के किस जिले में आता है? तो ये तो हम लोग जानते हैं, रानिया विधानसभा क्षेत्र से वर्तमान में विधायक हैं चौधरी रणजीत चौटाला। कौन है दोस्तों? चौधरी रणजीत चौटाला वर्तमान में रानिया से विधायक हैं, चौधरी रणजीत चौटाला। और इनके पास मंत्रालय कौन सा है? तो ये बिजली मंत्री हैं। कौन है दोस्तों ये? ये बिजली मंत्री हैं। इसके साथ साथ जेल मंत्री भी हैं, ये जेल मंत्री भी हैं। कहाँ, किस जिले में पड़ता है ये? सिरसा जिले में पड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। इसके बाद भारतीय मूल की अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला कल्पना चावला इस स्थान पर जन्मी थी। कल्पना चावला का जन्म पूछा है कि कहाँ पे हुआ था। पहला ऑप्शन है करनाल, दूसरा ऑप्शन है हिसार और तीसरा ऑप्शन है आपका कुरुक्षेत्र और चौथा ऑप्शन है पानीपत। कल्पना चावला का जन्म कहाँ पे हुआ था? तो करनाल जिले में हुआ था कल्पना चावला का जन्म। कब होता है जन्म? 17 मार्च उन्नीस सौ बासठ को इनका जन्म करनाल में होता है और वापस आते समय अंतरिक्ष से 1 फरवरी 2003 को इनकी मृत्यु हो जाती है। 1 फरवरी 2003 को इनकी स्मृति में Kalpana Chawla government medical college है करनाल जिले में, Kalpana Chawla government medical college. Next है 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध में निम्नलिखित में से किसने परमवीर चक्र अपनी सेवाओं के लिए प्राप्त किया था? 1971 युद्ध में होशियार सिंह दहिया, करम सिंह, विक्रम बत्रा और योगेंद्र सिंह यादव। तो ये आप सब जानते हैं हरियाणा में इकलौता परमवीर चक्र प्राप्त करता है major Hoshiyar Singh Dahiya. Option A बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ये सोनीपत जिले से हैं। और परमवीर चक्र जो है सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है भारत का, सर्वोच्च वीरता पुरस्कार और सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न। भारत रत्न सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार और सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा है? परमवीर चक्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कौन हरियाणा केसरी के नाम से प्रसिद्ध है? ये आप सब जानते हैं, हरियाणा केसरी के नाम से पंडित नेकीराम शर्मा प्रसिद्ध हैं। इनका जन्म रोहतक के केलगा में हुआ था। रोहतक के केलगा गांव में इनका जन्म होता है और अपनी जो गतिविधियों का केंद्र इन्होंने किसे बनाया था? रोहतक को। ठीक है, रोहतक को अपनी गतिविधियों का केंद्र बनाया था और भिवानी से, भिवानी से संदेश का साप्ताहिक प्रकाशन किया था। उसके बाद मैंने आप लोगों को बताया पंडित श्री राम शर्मा, इन्होंने हरियाणा तिलक का प्रकाशन किया, हरियाणा तिलक। उसके बाद कई बार पूछा है हरियाणा का इतिहास किसने लिखा? हरियाणा का इतिहास, हरियाणा के नवरत्न, हरियाणा के नवरत्न के लेखन का कार्य किसने करा था? तो पंडित श्री राम शर्मा। सर छोटू राम तो बहुत ही ख्याति प्राप्त व्यक्ति हुए। गढ़ी सांपला में इनका जन्म होता है और गढ़ी सांपला का नाम वर्तमान में छोटू राम नगर रख दिया गया है। रहबर आजम, किसानों के मसीहा, भाखड़ा बांध के जन्मदाता किन्हें कहा जाता है? सर छोटू राम को। ध्यान रखिएगा, बहुत खास, बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्तित्व हैं। और हरियाणा के लौह पुरुष हैं चौधरी बंसीलाल। नेक्स्ट है, हरियाणा में गुरुग्राम जिले का गांव खांडसा डैश को समर्पित एकमात्र मंदिर है। तो गुरुग्राम में इकलौता मंदिर है दोस्तों एकलव्य का। हरियाणा में इकलौता मंदिर है एकलव्य का, वो गुरुग्राम जिले के खांडसा गांव में पड़ता है। तो ऑप्शन जो है हमारा ए इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट, स्थानेश्वर हरियाणा के किस जिले का प्राचीन शहर है? स्थानेश्वर किस जिले का दोस्तों? कुरुक्षेत्र का। थानेसर आप लोगों को पता ही है, थानेसर, स्थानेश्वर का ये थानेसर जो है, हर्षवर्धन आप जानते ही हैं, हर्षवर्धन वर्धन वंश की राजधानी रही थी थानेसर, वर्धन वंश की। जो हर्षवर्धन की मैं बात कर रहा हूँ, 606 ईस्वी में जो है थानेसर की गद्दी पर बैठता है, जिसने कन्नौज को भी अपनी राजधानी बनाया था। वर्धन वंश की राजधानी रहा था थानेसर। किस जिले में आता है? ये कुरुक्षेत्र जिले में पड़ता है। तो स्थानेश्वर हरियाणा के किस जिले का प्राचीन शहर रहा है? कुरुक्षेत्र जिले का। हरियाणा में नौरंगाबाद टीला किसके निकट स्थित है? कल के क्लास में पढ़ा था, नौरंगाबाद और मिताथल ये किस जिले में दोस्तों? भिवानी जिले में आते हैं, भिवानी जिले में आते हैं। यहाँ से क्या प्राप्त हुए नौरंगाबाद से? योध्या गणराज्य की मोहरें। योध्या गणराज्य की मोहरें कहाँ से प्राप्त हुई हैं? तो आंसर करेंगे सर ये नौरंगाबाद से प्राप्त हुई हैं। और भगवानपुरा पूछेगा तो कहाँ पे है? भगवानपुरा, भगवानपुरा कुरुक्षेत्र में पड़ता है, भगवानपुरा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन। चलिए आज इतने ही है दोस्तों क्वेश्चन, कल फिर रूबरू होंगे कुछ नए क्वेश्चनों के साथ। अगर कंटेंट लगे हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। Thanks and all the very best for exam. यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत आभार।